हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी। तो आज की वीडियो की स्टार्टिंग हो गई है, अर्ली मॉर्निंग है और अभी मैं कर रही हूँ पूजा। तो आप देखते जाइए मैं क्या क्या करती हूँ। तो ये देखिए, हम लोगों ने चिप्स काट के तैयार कर ली है और कुछ नहीं करना होता है अभी के लिए फ़िलहाल, बस इनको काट लेना, आलू छील के। ये होता है कुछ काटने वाला, इसी से यहाँ से इधर से रगड़ना होता है तो पतली पतली सी इधर से निकलती है। तो अभी इसको उबाल देंगे और उबाल।
हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। I hope आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और फिट होंगे। तो आज का व्लॉग मैंने स्टार्ट कर दिया है। सुबह का टाइम है, नहा धो के झाड़ू पोछा सब करके आ गई हूँ और सब लोग अपने अपने काम कर रहे हैं। ज्ञानू अभी सो रहा है, मिश्रा जी मिश्रा जी पूजा कर रहे हैं, मम्मी चिप्स चढ़ा रही हैं और मैं आ गई हूँ अपने किचन किचन में। सबकी, सबका जो काम है वो स्टार्ट हो गया है। तो अभी के लिए क्या करेंगे कि हम लोग फटाफट से काम ख़त्म करेंगे और काम क्या है ये, मतलब सबसे पहले खाना बना के फटाफट से फुर्सत करेंगे, उसके बाद फिर चिप्स वगैरह भी फैलाना है, ज्ञानू को स्कूल के लिए रेडी करना है, बहुत सारा काम है। तो अभी तो बहुत ज़्यादा बिजी है सारा मतलब दिन। तो चलो खैर स्टार्ट करते हैं। और अपन अपनी स्टार्टिंग होती है सुबह की गर्म पानी के साथ। तो चलिए शुरू कर।
तो सबसे पहले चढ़ा दूंगी दाल, क्योंकि मेरा यही काम होता है। एक तरफ दाल चढ़ाने चढ़ाऊंगी और दूसरी तरफ अभी चाय चढ़ा दूंगी और सब्ज़ी भी मैं काटती जा रही हूँ। तो दाल चढ़ाने के लिए मैंने दाल पहले से ही धुल ली थी और इसमें बस इतना सा पानी ऐड करूँगी, क्योंकि आज खाने को सिर्फ मैं और मिश्रा जी हैं, मम्मी का आज व्रत है तो इसलिए। और बस दाल में थोड़ा सा डालूंगी हल्दी और नमक डालूंगी। खटाई मैंने पहले ही डाल दी थी। और आप में से किसी ने कमेंट किया था कि आप khatai vali dal भी बनाइए, तो बस ऐसे ही सिंपल सा बिल्कुल रूटीन होता है। खटाई जैसे आप टमाटर डालते हो ना, बस उसकी जगह पे हम लोग खटाई डाल देते हैं। और हमारे यूपी में ज़्यादातर खटाई का यू का ही यूज़ होता है दाल में, अ, सबसे ज़्यादा गांव साइड में। तो अगर आपके यहाँ भी खटाई यूज़ होती है तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और फिर क्या करती हूँ कि चाय भी मैं छान लूँगी और चाय मिश्रा जी के लिए दूँगी और मैं भी पीऊँगी। ज्ञानू को उठाना है अभी और बस फिर चलते हैं अभी, खैर चढ़ाते हैं हम लोग चिप्स। चिप्स हमने काट के रखे थे और ये पानी बहुत अच्छी तरह से बॉयल हो गया है। उसके बाद फिर यहाँ पे चिप्स कुछ ऐसे डाल देने होते हैं बिल्कुल धीरे धीरे से, और बहुत, क्योंकि पानी उबलता रहता है ना तो बहुत ज़्यादा ध्यान देना होता है कि कहीं आप जल ना जाओ, तो इसके लिए। और जब थोड़ा सा आपके जो मतलब गल गलने लगे, बहुत ज़्यादा गलाना नहीं होता है आलू, बहुत अच्छे से नहीं पकाना होता है इसमें, बस थोड़ा सा पकाना होता है। तो जब वो हो जाए तो आप समझ जाइए कि आपके चिप्स पक गए हैं। खैर अभी मैं आपको दिखा दूँगी। तो सबसे पहले इधर मैं सब्जी छौंक दूँगी और सब्ज़ी में आज बहुत ज़्यादा ताम झाम नहीं करना है, बस सिर्फ लहसुन डालूँगी। और आज मैं ना प्याज बड़ा बड़ा सा कट करके बस दो, सॉरी प्याज नहीं डालना है आज, मैं मिर्ची बस दो खंड बड़े बड़े करके डाल दूंगी। ये आप देख सकते हो ना, बस ऐसे मैंने डाल दिया है क्योंकि ज्ञानू नहीं खाता है तो इसलिए उसके लिए थोड़ा दिक्कत हो जाती है, और मैं बड़ा बड़ा करके डाल देती हूँ जिससे कि बाद में मैं मिर्ची निकाल लेती हूँ, उसको बस सब्ज़ी दे देती हूँ। और बस इसमें डाल देना है आलू, और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। अब थोड़ा सा हल्दी डाल दूँगी और ढक के रख दूँगी, नमक डालूँगी, पकने के लिए छोड़ दूँगी। जब पक जाएगा तो फिर इसमें हम धनिया ऐड करेंगे।
तो दाल चढ़ा दिया इधर, सॉरी दाल बन गई है और चावल चढ़ा दिया, आटा गूंथ के रख दिया है, सब्ज़ी बन गई है। तो अभी सबसे पहले देखते हैं चिप्स, और चिप्स को जल्दी जल्दी से फटाफट से फैलाना पड़ेगा वरना वो सारी चिपक जाएंगी। तो चलो भैया फैलाते हैं, नहीं सारी सारी मेहनत गुड़ गोबर हो जाएगी।
तो चलो अभी देख लेते हैं कि पके हैं चिप्स या नहीं पके हैं। तो काफ़ी अच्छे से मुझे लगे कि पक गए हैं, इसलिए मैंने मम्मी को बुला के दिखाया और फिर मैंने निकाल लिया, क्योंकि इसमें ना मास्टर हैं मम्मी। मैं अभी नया नया ट्यूशन ज्वाइन की हूँ तो मैं सब सीख रही हूँ, मम्मी बताती रहती हैं। और इन सारी चीज़ों को बहुत मेहनत से बनाना होता है साल भर के लिए। तो जब ये कुछ ऐसा हो जाए ना, दबने लगे हल्का सा, तब आप समझ जाओ कि आपकी चिप्स तैयार हो गई है। और अभी मैं फैला दूंगी, और फैलाने के लिए ना आज मैं मिश्रा जी को पकड़ने वाली हूँ। तो देख लीजिए मैं कितना अत्याचार कर रही हूँ अपने पति पे, बेचारे से घर का काम भी करवाती हूँ और साथ में वो कमा के भी लाते हैं।
तो ये रही सब्ज़ी और थोड़ा सा मैंने ज्ञानू के लिए निकाल दिया है क्योंकि दर्द हो रहा है।
अभी भी हो रहे हैं।
और ज्ञानू लगभग तैयार हो गया है, बस पैंट नहीं पहनाई मैंने। ज्ञानू कैसा लगा भैया?
अच्छा।
खा के तो बताओ।
खाया बहुत दो बार खाया।
अच्छा तो धनिया क्यों निकाल निकाल फेंक रहे हो?
पसंद नहीं है।
अब पसंद करो।
एक बार
चिप्स पापड़ सब फैल गए हैं और ये रहा खाना जो कि मैं ले जा रही हूँ भोग लगाने के लिए। ज्ञानू को पूरा मैंने तैयार किया है, बस पैंट पापा जी पहना रहे।
मुझे दिखाना बस।
<laughs> तो क्या हुआ कि आज मैंने सिर्फ दाल और चावल का भोग लगाया है। इसका रीज़न ये है कि शाम में हम बनाया था मैंने पूड़ियाँ और उसके बाद मैंने फिर रख दिया था वो क्या बोलते हैं थाली, तो थाली मैंने रख दिया था वही वाला, उसी में मैंने आटा गूँथ लिया है। इस वजह से फिर मैंने रोटी का भोग नहीं लगाया है और सब्ज़ी नहीं लगाया है क्योंकि उसमें लहसुन पड़ा है।
पानी मुझे दो मुझे पानी पीना है।
तो एक सेकंड भोग लगा देती हूँ फिर पी लेना। तो चलो खैर भोग लगाती हूँ और मिश्रा जी को देते हैं फटाक से खाना, बहुत जल्दी जल्दी है, सुबह का टाइम है। तो ये रहा खाना और ये रहे हमारे पति देव खाना खा रहे हैं। कैसा बना? बढ़िया। सब्जी तो आज आपको अच्छी लगी होगी। <laughs> आलू मटर एक्चुअली इनका पापा और बेटे का बहुत फेवरेट है, मिश्रा जी का भी और ज्ञानू का भी।
अरे रुको यार।
और मेरे पैर कौन छुएगा?
तुम्हारे और अजिया के
हाँ भाई, खूब खुश रहो।
अजिया का बेटी पापा ये तीसरा दिन है मैं स्कूल जाऊँगा या चौथा।
लाइट जल रही। दही मछली जय गणेश बेटू, दही मछली जय गणेश। अरे
हाँ।
दही मछली जय गणेश, ज्ञानू जय गणेश बोल दो मुँह से।
जय गणेश
जय गणेश, बाय बाय। ए लड़की
जय गणेश। जा सकता हूँ क्या मैं?
हम्म, जाओ।
बताओ जा सकते हैं।
हाँ हाँ जाओ। और ये देखिए हमारे गुलाब खिले हुए हैं।
छोटा सा पेड़ है और एक आगे भी है। तो ये इधर हमने सारी गार्डनिंग करी हुई है। ये देखिए मैंने प्याज लगा दिए थे, ये प्याज हैं और ये इधर ज्ञानू जा चुके हैं और अब बर्तन झाड़ू पोछा बस यही सारे काम बच गए, बचे हैं जो कि मुझे करने हैं। और व्लॉग भी बहुत ज़्यादा लंबा हो गया होगा आई थिंक, तो आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म कर देती हूँ, वरना आप लोग फिर देखते नहीं हो। और प्लीज़ देखा करिए, फुल वॉच करा करिए, मैं ज़्यादा नहीं कह पाती हूँ ये सब चीज़ें, लेकिन फिर भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, क्योंकि एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। हम लोगों को घर का काम भी करना होता है, साथ में वीडियो भी बनाना होता है। सबसे ज़्यादा तो एडिटिंग में दिक्कत आती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोग फुल सपोर्ट करोगे, लाइक करोगे, शेयर करोगे। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं फिर से मिलूँगी अच्छे से ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।